हेलो एवरीवन, हमारा आज का टॉपिक है classification and movements of synovial joints. तो हमने synovial joints सभी कर लिए थे, तो आज हम मूवमेंट्स की बात करेंगे। तो आप इस टॉपिक को जब समझ रहे होगे ना तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, because हमने जो पीछे मूवमेंट्स कर लिए हैं ना वही चीज़ यहाँ पे डिस्कस की गई है। तो यहाँ पे सबसे पहले टर्मोलॉजी एंड डेफिनेशंस आ जाती है, जहाँ पे ह्यूमन किनेसियोलॉजी। अब देखो ह्यूमन किनेसियोलॉजी एक ऐसी स्टडी होती है जिसमें आप क्या कर रहे हो, मूवमेंट्स जो जो जॉइंट्स के साथ रिलेटेड है उन सभी की स्टडी कर रहे हो। तो अभी तक जो भी हम पढ़ रहे थे वो ह्यूमन किनेसियोलॉजी कर रहे थे, ठीक है। उसके बाद मेल सरफेस, जो हमने बहुत बार स्टडी किया कि मेल सरफेस क्या होता है, वो वाला आर्टिकुलेटिंग सरफेस जहाँ पे जिसका सरफेस एरिया ज़्यादा होता है और वो जनरली क्या होता है, कन्वेक्स होता है, क्योंकि कन्वेक्स के शेप में थोड़ा उसका आर्टिकुलेशन सरफेस जो है वो बढ़ जाता है। और फीमेल सरफेस वो जिसका आर्टिकुलेशन सरफेस थोड़ा कम होता है, ठीक है, और ये जनरली आपको कनकेव शेप में मिलेगा। सिंपल जॉइंट, सिंपल जॉइंट्स में क्या होता है कि आपके सिर्फ दो ही आर्टिकुलेटिंग सरफेस होंगे, ठीक है। कंपाउंड जॉइंट में आपके पास दो से ज़्यादा आर्टिकुलेटिंग सरफेस होंगे। जैसे देखो आप सिंपल जॉइंट्स में आप, आप देख सकते हो, आप जैसे फीमर, जैसे आपकी दो बोन्स कहीं पे भी दो बोन्स जो जॉइंट कर रही हैं, ठीक है। जैसे आपका रेडियल्स अल्ना, इन दोनों के बीच में अगर जो जंक्शन है, जो जॉइंट है वो वाला, तो ये सिंपल जॉइंट जहाँ पे सिर्फ आपके पास दो बोन्स ही एक दूसरे के साथ आर्टिकुलेट करेंगी। कंपाउंड में एक से ज़्यादा हो जाती हैं, जिसमें आपकी रिस्ट जॉइंट आ जाती है। रिस्ट जॉइंट में आपके पास ओवरऑल एट बोन्स आ जाती हैं जो एक दूसरे के साथ आर्टिकुलेट करके बैठी होती हैं। डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या है कि डिग्री ऑफ फ्रीडम अगर आपने समझा तो इससे आपको एक चीज़ रोलिंग्स और स्लाइड ये चीज़ें समझने भी में भी इजी होएगा। तो डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या है कि आपकी जो बोन है वो कितनी एक्सिस पे जो है वो एक दूसरी बोन के साथ आर्टिकुलेट करके बैठी है। Number of axis at which the bone in a joint can move. मतलब अब देखो, अगर जो मैंने चीज़ बोली है कि जैसे एक बोन है वो दूसरी बोन के साथ, जैसे मान लो कि ये मेरे पास एक बोन है और ये नीचे एक और बोन है, अब ये वाली जो बोन है इसके कितने पॉइंट्स पे ये दूसरी बोन के साथ आर्टिकुलेशन कर रही है, ठीक है। अब देखो जितनी जगह पे वो आर्टिकुलेट करेगी उतनी ही मूवमेंट पॉसिबल है। इसी वजह से डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या है कि कितनी नंबर ऑफ एक्सिस है जिस पे वो जो बोन है जो मूव कर सकती है, मतलब वो एक्सटेंशन कर सकती है, फ्लेक्शन। अब देखो एक्सटेंशन फ्लेक्शन ये ये क्या सभी एक्सिस है जिस एक्सिस पे वो मूवमेंट कर सकती है। अब वो कितने नंबर ऑफ एक्सिस पे वो मूवमेंट कर सकती है वो क्या है आपकी डिग्री ऑफ फ्रीडम। उसके बाद आ जाता है यूनी एक्सिस। यूनी मतलब होता है एक और एक्सिस मतलब एक ही एक्सिस पे जब मूवमेंट होगी।
जिसकी एग्जांपल आप देखो कि इंटरफ्लैंजियल जॉइंट्स। अब आप इंटरफ्लैंजियल जॉइंट्स की मूवमेंट देखो, अब इनकी मूवमेंट किधर को कर सकते हो, जो आपके फ्लैंजेस है इनकी इधर को, इस एक्सिस को ज़्यादा हो रही है और दूसरी बैक साइड को आप नहीं ना कर सकते, मतलब आपकी एक ही एक्सिस पे मूवमेंट पॉसिबल है। उसके बाद बाई एक्सियल, बाई एक्सियल पे मतलब दो डिग आपकी टू एक्सिस पे मूवमेंट पॉसिबल है रिस्ट जॉइंट में, यानी कि आप अपनी एक्सटेंशन भी कर सकते हो, फ्लेक्शन भी कर सकते हो, मतलब दोनों मूवमेंट्स पॉसिबल है। उसके बाद <clears throat> मल्टीपल एक्सियल, मतलब यहाँ पे देखो जो मैंने एक्सटेंशन फ्लेक्शन बोला वो भी पॉसिबल है। आप इसमें सर्कमडक्शन ओवरऑल मूवमेंट्स पॉसिबल है, बट एक्सिस जो हैं वो कितनी एक्सिस हैं, दो एक्सिस। मल्टी एक्सियल में आ जाते हैं कि आपके तीन यानी कि दो से ज़्यादा एक्सिस पे मूवमेंट्स पॉसिबल हो सकती हैं। ओवरऑल तीन, जिसमें आपकी शोल्डर जॉइंट आ जाता है। शोल्डर में आप देख सकते हो आप कितना extension, flexion, abduction, adduction, medial rotation कर सकते हो, लेटरल, सर्कमडक्शन, ओवरऑल आप सभी रोटेशंस कर सकते हो। ट्रांसलेशन में क्या है कि आपकी एक जो बोन है वो दूसरी बोन पे जब स्लाइड करती है तो उसको बोलते हैं ट्रांसलेशन, ठीक है। तो इसमें आ जाता है इंटरकार्पल जॉइंट, जो आपके कार्पल्स के बीच में जो जॉइंट्स हैं वो एक दूसरे के ऊपर क्या करते हैं, स्लाइड करते हैं। तो ये इतना आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो नेक्स्ट जो है हमारी मूवमेंट्स हैं, जो जैसी हमने पहले की थी वही मूवमेंट्स है, तब तक आप इसको अच्छे से रिवाइज़ कर लो और जब आपका जॉइंट वाला अच्छे से हो जाएगा तो आप इन मूवमेंट्स को डेफिनेटली करना, क्योंकि उन जो जॉइंट वाले थे उनमें हमने ओवरऑल इन सभी मूवमेंट्स की बात करी थी, तो इसलिए इनमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। Thank you.